Under 90 Asia Cricket World Cup start हो चुका है जो कि 8 December से 17 December तक चलने वाला है और जिसको United Arab Emirat host कर रहा है जिसमें total 8 participant है और जिसमें total 15 matches होने वाली है तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप Under 90 Asia Cup को कैसे live देख सकते हैं और अगर TV में देख सकते हैं तो कहां पर देख सकते हैं इस सभी के बारे में ह आपको एक screenshot दिखा रहा हूं जहां पर यहां पर से आप read कर सकते हैं लिखा है ती game will not be telecast on any TV channels in India but fans can enjoy live streaming on the Asian Cricket Council's official YouTube channel यानि कि हमें यहां पर साफ साफ तोर पर बताया गया है कि Under 90 Asia Cup हम TV channel में किसी भी channels पर नहीं देख सकते हैं यानि कि TV में आपको Under 90 Asia Cup देखने को मिलेगा नहीं अगर आपको देखना है फिर भी तो आपको YouTube पर ही free में देखने को मिल जाएगा आपको कोई भी paid subscription लेने की ज़रूरत नहीं है तो अब हम देखते हैं कि YouTube में आपको कहां पर देखना है तो सबसे पहले हम YouTube open कर लेंगे YouTube क open करके यहां पर search box में आपको simply type कर देना है Asian cricket council जिस तरह मैंने type किया है उसी तरह type करके आपको search कर देना है आप जैसे ही search करेंगे तो सबसे पहले ही आपको Asian cricket council की official YouTube चैनल देखने को मिल जाएगी जिसमें 19 प्लस 2 लाग subscribers है तो यहां पर आपको इस चैनल पर चल ले जाना ह दोस्तों ध्यान रखें आपको official channel पर ही जाना है जिसमें 19 लाग subscribers है तो यहां पर आप देख सकते हैं आपको live channel देखने को मिल जाएगी और अगर in case यहां पर आपको live channel देखने को नहीं मिलती है यहां पर YouTube channel का logo है जो कि आपको show हो रहा है यहां पर live भी लिखा है तो simply आप को इस logo पर click कर देना है तो भी आपके सामने live match स्टार्ट हो जाएगी जैसे के अभी देख सकते है जापान वर्सेस बांगलादेश के अभी live match चल रही है तो कुछ इस तरीके से आप अंडर 90 एशिया कप को live देख सकते है तो गर वीडियो पसंद आया हो तो एक छोटी सी request ह है कि चनल को subscribe करके bell icon को press कर लेजएगा आपके सिर्फ एक subscription है से हमें motivation मिलता है और वीडियो को like भी कर दीजएगा